नमस्कार वैब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की प्रमुक खबरों पर हेडली ने कहा कि लशकर के निशाने पर था मूंबाई हवाई अड़ा आतंगवादी डेविड हेडली ने वीशच दालत को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए अपने बयान में चौथे दिन ये बताया कि पाकिस्तानी आतंगवादी संगठन लशकर तयेबा मूंबाई के हवाई अड़े को निशाना बनाना चाहता था हिल्ली ने कहा कि उसने मूंबाई के वरली, गेटवे ओफ इंडिया और कफ परेड की रेकी की थी लेकिन आतंगवादीों ने मूंबाई में घुसने के लिए कफ परेड को चुना था उसने बताया कि मूंबाई हवाई अड़े पर हमला नहीं होने से लशकर के आतंग की नारास्त है मेजर इकबाल ने भी रेकी के बाद भी हवाई अड़े पर हमला नहीं होने पेर नाखुशी जताई थी आइस्टेन का आकलन सही वैज्ञानिकों ने खोजी गुरुत्वाकर्शी तरंगे भातिक और खगोल विज्ञान के लिए एक महत्वपुर्ण खोज में अंतराश्टिय वैज्ञानिकों ने कहा कि अंततह उन्होंने गुरुत्वाकर्शी तरंगों का पता लगा लिया है जिसकी भविश्वानी आइंस्टैन ने एक सदी पहले ही कर दी थी वेग्यानिकों ने इस सफलता को उस शंड से जोड़ा जब गैलिलियों ने ग्रहों को देखने के लिए दुर्बिन का सहारा लिया था इन तरंगों की खोज ने खगोल विदोक को उत्सा से भर दिया है क्योंकि इसे ब्रह्मार्ण को समझने के लिए नए रास्ते खुल गये है ये तरंगे ब्रह्मार्ण में भीशन टक्करों से उत्पन हुई थी इधर इन तरंगों की खोज से संबंदित परियोजना में भारतिय वेग्यानिकों की योगदान की प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने सराहना की है उन्होंने ट्विट किया कि अत्यदिक गर्वा है कि भारतिय वेग्यानिकों ने इस चुरोंती पुर्णा खोज में महत्वपुर्णा भूमी का निभाई है मुशार रफ ने कहा कि लशकर जैश के आतंगवादियों को प्रशिक्षन देती है आएसाए मुशार रफ ने कहा कि पाकिस्तानी सेना असन्य लोगों को प्रशिक्षन नहीं दे रही हमारी तरफ के और आपकी तरफ के खूफिया संगठन भी इसमें शामिल है मुशार रफ ने भारत में आतंगवादी गती विदियों का एक तरह से बचाओ करते हुए कहा कि पाकिस्तान में कश्मीर लगातार भावनाय जगाता रहता है उन्होंने कहा कि कश्मीर में जो भी लड़ रहा है वह स्वतंतरता सेनानी है